नमस्कार साथियों, कल्याणी आईएएस अकेडमी के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। पिछले Lectures में हमने प्रसार शिक्षा को बहुत ही अच्छे से पढ़ा एवं समझा था। इस लेक्चर में हम स्वयं सेवा के क्षेत्र में ग्रामीण विकास की नवीन प्रवृत्तियों को या recent trends in voluntary sector regarding rural development को पढ़ेंगे एवं समझेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने एक ही बात को हिंदी में और उसी बात को अंग्रेजी में रिपीट किया है, लेकिन दरअसल यहाँ पर दोनों ही बातें क्या हैं, अलग-अलग हैं। क्योंकि हिंदी मीडियम स्टूडेंट के साथ में कई बार भेदभाव हो जाता है और वो भेदभाव हो सकता है ट्रांसलेशन के माध्यम से हो, जैसा कि यहाँ पर हुआ है। जैसे mppsc ने जो सिलेबस जारी किया है, सिलेबस में हिंदी में ये मेंशन है, स्वयं सेवा के क्षेत्र में ग्रामीण विकास की नवीन प्रवृत्तियां। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि ट्रेंड्स इन रूरल डेवलपमेंट। और जबकि इसी को जो अंग्रेजी का जब आप सिलेबस देखेंगे तो अंग्रेजी के सिलेबस में क्या मेंशन है, recent trends in voluntary sector, right. Recent trends in क्या हो जाएगा, voluntary sector regarding rural development. ये तो दोनों अलग-अलग बातें हैं। हिंदी में कहा गया है कि ग्रामीण विकास की नवीन प्रवृत्तियां और अंग्रेजी में कहा गया है कि recent trends in voluntary sector. इसका मतलब ये हुआ कि स्वयं सेवा क्षेत्र की नवीन प्रवृत्तियां। तो यहाँ पर हिंदी में और अंग्रेजी में दोनों बातें अलग-अलग रूप से कही गई हैं। अगर यही प्रश्न एग्जाम्स में पूछा जाता है तो हो सकता है आप जो कुछ भी उत्तर लिखें, हो सकता है उसमें आपको पर्याप्त नंबर ना मिले। इसीलिए आप ध्यान से इन दोनों चीज़ों को समझें, दोनों चीज़ें अलग हैं, हालांकि ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन फिर भी दोनों में अंतर तो है। और इस अंतर को नज़रअंदाज करते हुए हम दोनों चीज़ पढ़ेंगे। मैं आपको सुविधा के लिए दरअसल अंग्रेजी, अ, जो है mppsc चाहे मेंस का क्वेश्चन पेपर हो या प्रीलिम्स का क्वेश्चन पेपर हो, उसमें अंग्रेजी में जो भी रिटर्न होता है उसको प्रेफरेंस दिया जाता है। इसीलिए हमारा जो फोकस रहेगा वो इस टॉपिक पर रहेगा कि recent trends in voluntary sector regarding rural development, right. इस टॉपिक को अर्थात अगर इसको देखें हिंदी में, तो हिंदी में हम क्या करेंगे कि ग्रामीण विकास के क्षेत्र में स्वयं सेवा की नवीन प्रवृत्तियों को प्रमुख रूप से पढ़ेंगे और वहीं मैं आपको अगर कभी क्वेश्चन पूछ भी लिया जाए तो मैं आपको स्वयं सेवा के क्षेत्र में ग्रामीण विकास की नवीन प्रवृत्तियों को भी बता दूंगा, राइट। तो ध्यान रखना, जो हिंदी में दिया हुआ है, राइट, जो सिलेबस में हिंदी में मेंशन है, हम उस पर अभी चर्चा कर रहे हैं, राइट। अब यहाँ पर सबसे पहली चीज तो आती है प्रवृत्तियां या ट्रेंड्स, राइट। तो स्वतंत्रता के पश्चात से वर्तमान समय तक जो ग्रामीण क्षेत्रों की विकास प्रक्रिया है उसमें क्या-क्या अंतर हुआ है वही हमको यहाँ पर पढ़ना है एवं समझना है। तो स्वसेवा के क्षेत्र में ग्रामीण विकास की अगर हम नवीन प्रवृत्तियां देखें तो हम यहाँ पर जो ग्रामीण विकास के क्षेत्र में ग्रामीण विकास के क्षेत्र में सरकार जो भी कार्य कर रही है उसको हम दो तरीके से यहाँ पर बांट सकते हैं। एक क्या हो जाएगा, परंपरागत विकास, क्या हो जाएंगे, विकास प्रवृत्तियां, राइट, और दूसरी क्या हो जाएंगी, नवीन विकास प्रवृत्तियां। तो ग्रामीण विकास की जो परंपरागत प्रवृत्तियां हैं उसमें अगर हम देखें तो सरकार ने शुरुआत से ही ग्रामीणों के विकास के लिए जो अधिक ध्यान दिया है वो किस पर दिया है, कृषि पर दिया है, प्राथमिक क्षेत्र पर दिया है। क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों की अधिकांश गतिविधियां प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित होती हैं, कृषि से, वन क्षेत्र से, वनोपज एकत्रित करने से, मछली पालन से, पशुपालन से संबंधित होती हैं। इसलिए ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि विकास के लिए सरकार ने कई कदम उठाए हैं या जो ग्रामीण विकास के कार्य किए हैं, राइट। वहीं क्या हो जाएगा, शिक्षा का क्षेत्र हो जाएगा, राइट। फिर क्या हो जाएगा, स्वस्थ हो जाएगा, ठीक है। और क्या हो जाएगा यहाँ पर, अधोसंरचना। तो सरकार ने स्वतंत्रता के पश्चात ग्रामीण क्षेत्रों में या ग्रामीण विकास के लिए कृषि विकास पर अधिक ध्यान दिया है, राइट। और वहीं हर एक क्षेत्र में विद्यार्थियों को जो है प्रारंभिक शिक्षा एवं सर्वांगीण जो है उन्नत शिक्षा प्राप्त हो सके इसके लिए स्कूल स्कूलों की स्थापना की है। फिर ब्लॉक लेवल पर जो है वो आ, स्वास्थ्य केंद्रों की स्थापना भी की गई है और जो अधोसंरचना है जिसमें ग्रामीण क्षेत्रों में प्रकाश की व्यवस्था हो जाएगी, नालियों की व्यवस्था हो जाएगी, सड़कों की व्यवस्था हो जाएगी, तालाबों के निर्माण की व्यवस्था हो जाएगी। तो ये सब जो है ग्रामीण विकास के ये कार्य स्वतंत्रता के पश्चात से ही किए जा रहे हैं। परंतु वर्तमान समय में जो वर्तमान समय की सरकार है वह ग्रामीण क्षेत्रों में एवं नगरीय क्षेत्रों में दोनों में समान प्रकार की जो है वो योजनाओं को लागू कर रही है। जैसे नवीन प्रवृत्तियों में अगर हम देखें तो सबसे पहला क्या हो जाएगा, स्वच्छता, राइट। पूरे देश में स्वच्छता का अभियान चल रहा है, चाहे वो ग्रामीण क्षेत्र हो, चाहे वो शहरी क्षेत्र हो, कस्बा हो या बहुत बड़ा शहर हो, हर जगह पर स्वच्छता पर विशेष रूप से ध्यान दिया जा रहा है। क्योंकि अगर हमारा वातावरण स्वच्छ होगा तो उससे बीमारियां कम फैलेंगी, लोगों का काम करने में मन अधिक लगेगा और हमें भी सुखद अनुभव होगा। तो वर्तमान समय में चाहे वो ग्रामीण क्षेत्र हो चाहे वो शहरी क्षेत्र हो, दोनों में जो है स्वच्छता पर विशेष दिया जा रहा है और ग्रामीण विकास में स्वच्छता को भी एक महत्वपूर्ण जो है वो महत्वपूर्ण तथ्य के रूप में देखा जा रहा है। दूसरा यहाँ पर क्या हो जाएगा, शौचालय की व्यवस्था हो जाएगी, राइट। तो ग्रामीण क्षेत्र हो चाहे शहरी क्षेत्र हो या वर्तमान समय में ग्रामीण क्षेत्रों में जो खुले शौच की समस्या थी, राइट, खुले में शौच करने की समस्या से निजात पाने के लिए जो मोदी गवर्नमेंट है वो स्वच्छता आंदोलन के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में शौचालय की स्थापना की जा रही है। इसके साथ ही शौचालय में जो निपटान है, राइट, मल निपटान है, उसकी भी जो है वो व्यवस्था की जा रही है, राइट। इसके साथ में यहाँ पर हम्म, आर्थिक क्रियाओं की नीतियां, राइट। वर्तमान समय में वर्तमान समय में ग्रामीण क्षेत्रों के उत्थान के लिए वहां पर आर्थिक क्रियाओं को बढ़ावा मिल सके, इसके लिए तरह तरह की नीतियां चल रही हैं। जैसे शहरी में जो है स्ट्रीट वेंडर योजना चल रही है, जिसमें जो स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं शहरी क्षेत्रों में उनको जो एक तरीके से रेहड़ी पर कार्य करते हैं उनको जैसे सब्जी बेचने वाले हो जाएंगे या जो समोसा बेचने वाले हो जाएंगे या जो सड़कों पर सामान बेचते हैं उनके लिए शहरी क्षेत्रों में जो है वो ऋण दिया जा रहा है। और यही की यही योजना ग्रामीण क्षेत्रों में भी लागू की गई है कि जो स्ट्रीट वेंडर स्कीम है वो ग्रामीण क्षेत्रों में भी लागू की गई है, ताकि ग्रामीण क्षेत्रों में भी जो लोग सब्जी बेचते हैं, फल बेचते हैं या फिर कोई जो है डेली यूज़ का सामान बेचते हैं, उनको भी ऋण मिल सके एवं उनके लिए भी जो है वो रोजगार के अवसर उपलब्ध हो सके, राइट। इसके साथ ही अन्य जो है आर्थिक गतिविधियों को प्राथमिकता दी जा रही है, राइट। ग्रामीण क्षेत्रों में बाजारों का संचालन हो जाएगा ताकि लोगों को अपने आसपास बाजार से ही क्या मिल जाए, बाजारों से ही जो है वस्तुएं हैं या सब्जियां हैं वो खरीदने को मिल जाएं। इसके साथ ही जो जितने भी ग्रामीण क्षेत्र हैं, राइट, ग्रामीण क्षेत्रों में ही जो जितनी भी गतिविधियां हैं, राइट, चाहे वो शिक्षा को लेकर हो या स्वास्थ्य को लेकर हो, राइट, या फिर एक तरीके से हम कह सकते हैं यहाँ पर महिला एवं शिशु स्वास्थ्य, राइट, इस पर मुख्य रूप से फोकस किया जा रहा है, राइट। शिक्षा के लिए ग्रामीण क्षेत्रों के जो विद्यार्थी हैं उनको उन्नत शिक्षा मिल सके, इसीलिए ग्रामीण क्षेत्रों में स्कूल की व्यवस्था की जा रही है या फिर उनको स्कॉलरशिप दी जा रही है ताकि वो आसपास के क्षेत्रों में शिक्षा ग्रहण कर सकें, राइट। स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो आशा कार्यकर्ता हैं वो बहुत ही अच्छे से कार्य कर रही हैं और जो आशा कार्यकर्ता हैं वो पूरे ग्रामीण क्षेत्रों के स्वास्थ्य के लिए और विशेषकर जो संस्थागत प्रसव है, संस्थागत प्रसव को बढ़ाने के लिए जो जच्चा एवं बच्चा है उसकी सुरक्षा में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं। तो एक तरीके से यहाँ पर महिला एवं शिशु स्वास्थ्य पर भी विशेष रूप से ध्यान दिया जा रहा है। वहीं ग्रामीण क्षेत्रों में पोषण विकास जो है, राइट, न केवल ग्रामीण क्षेत्रों का शैक्षिक विकास हो सके, उनका स्वास्थ्य अच्छा हो, बल्कि उनके जीवन में सर्वांगीण विकास हो सके, इसलिए उनके जो है पोषण भी उनको उपलब्ध कराया जा रहा है, राइट। और इस पोषण में जैसे अगर हम बात करें कोरोना पेंडेमिक की हो या अन्य पेंडेमिक की हो, ग्रामीण क्षेत्रों में गेहूं के अलावा कुछ मात्रा में दालें एवं अन्य पौष्टिक आहार भी जो है वो वितरित किए जा रहे हैं, राइट। इसके साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में सर्वांगीण विकास हो, इसके लिए <clears throat> आर्थिक क्रियाओं का संचालन, वहीं खेल है या क्या हो जाएगा, मनोरंजन के क्या हो जाएंगे, साधन हो जाएंगे। तो खेल, मनोरंजन <clears throat> इसको प्राथमिकता दी जा रही है। इसके साथ ही अगर हम देखें तो ग्रामीण क्षेत्रों में भी जो प्राकृतिक संसाधन है उनके संरक्षण की भी जो है सरकार नीति ला रही है और मनरेगा के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्रों में जो है पर्यावरण संरक्षण के लिए वाटर हार्वेस्टिंग, वाटर हार्वेस्टिंग के लिए कई योजनाएँ चल रही हैं, राइट। ग्राम पंचायत के माध्यम से किसानों के खेतों में या एक गांव के आसपास जो है तालाब का निर्माण किया जाता है ताकि बरसात का जो सारा का सारा पानी है, राइट, उसको हार्वेस्ट किया जा सके और आवश्यकता पड़ने पर उस पानी की सप्लाई पूरे ग्रामीण क्षेत्र के लिए की जाए। तो ग्रामीण क्षेत्रों में व्यवस्थित नालियां बनवाई जा रही हैं जिससे सारा का सारा पानी जो है आस आसपास का जो है तालाब है या अन्य वाटर बॉडी हो जाएगा उसमें एकत्रित होगा ताकि आवश्यकता पड़ने पर उस जल का क्या किया जाएगा, प्रयोग किया जाएगा। इसके साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में भी जो है पौधारोपण को प्राथमिकता दी जा रही है, राइट, ताकि ग्रामीण क्षेत्रों में जो मृदा अपरदन है और अन्य जो समस्याएं हैं प्रदूषण सोखने के, प्रदूषण अधिक होने की, उन समस्याओं से भी निजात पाई जा सके, राइट। और इसके साथ ही जो है प्रौढ़ शिक्षा, इसको भी प्रमोट किया जा रहा है, राइट। और मनरेगा कार्यक्रम के तहत जो है वो अन्य संरचना, जैसे एक तरीके से ग्रामीण क्षेत्रों के जो है रोडों की साफ सफाई हो जाएगी, नालियों की साफ सफाई हो जाएगी, तो कुल मिलाकर स्वच्छता पर या ये विशेष रूप से जो है वो ध्यान दिए जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर न केवल वर्तमान समय में गांव में शिक्षा है, स्वास्थ्य है या जो अधोसंरचना है जैसे नालियां हैं, प्रकाश है, उनकी व्यवस्था है या कृषि व्यवस्था, इनके अलावा भी जो वर्तमान या एक तरीके से वर्तमान समय में हम जो विकास के नए आयाम समझते हैं, जैसे स्वच्छता की बात है या आर्थिक क्रियाओं की बात है या फिर महिला सशक्तिकरण की बात है या पोषण की चर्चा हो या खेल मनोरंजन के साधन हो या पर्यावरण संरक्षण हो, इन पर भी नीतियां बनाई जा रही हैं। और सरकार एवं जो एनजीओज हैं, या हम एक तरीके से कहें कि जो वॉलेंटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, और वॉलेंटरी ऑर्गेनाइजेशंस में ही एनजीओज आ जाते हैं, तो वॉलेंटरी ऑर्गेनाइजेशन या एनजीओज ये भी ग्रामीण क्षेत्रों में विकास के लिए कार्यरत हैं। इसके साथ ही सरकार भी ग्रामीण क्षेत्रों में विकास के लिए प्रयासरत है। तो ये अगर हम इस तरीके से लिखेंगे तो ये हमारा होगा कि ग्रामीण विकास की नवीन प्रवृत्तियां क्या हैं। तो ये जो है ये ग्रामीण विकास की नवीन प्रवृत्तियां हो जाएंगी या रीसेंट ट्रेंड्स क्या हो जाएंगे, recent trends in rural development हो जाएंगे। हिंदी सिलेबस के अनुसार हमको ये पढ़ना है, राइट। वहीं अब अगर हम इंग्लिश सिलेबस की बात करें तो इंग्लिश सिलेबस में दिया गया है recent trends in voluntary sector, right. Regarding क्या दिया है, रूरल डेवलपमेंट, अर्थात ग्रामीण विकास के क्षेत्र में स्वयं सेवा की क्या है, नवीन प्रवृत्तियां, राइट। और ये इसका सही क्या होगा, हिंदी रूपांतरण होगा।
और इस टॉपिक को हम बहुत ही अच्छे से यहाँ पर पढ़ेंगे, कवर करेंगे। अब इसको अच्छे से समझने के लिए सबसे पहले हम समझते हैं कि स्वयं सेवा जो क्षेत्र है वो क्या होता है, राइट। क्योंकि यहाँ पर दिया है वॉलेंटरी, राइट, वॉलेंटरी सेक्टर, या क्या हो जाएगा स्वयं स्वयं सेवा क्षेत्र, या जिसको क्या बोला जाता है वॉलेंटरी सेक्टर। तो वॉलेंटरी सेक्टर क्या होता है वो हम समझते हैं। देखिए, स्वयं सेवा छात्र स्वयं सेवा क्षेत्र से तात्पर्य उस क्षेत्र से है जिसमें व्यक्ति निस्वार्थ भाव से बगैर किसी लालच या बगैर किसी स्वार्थ के समाज सेवा करता है। और यहाँ पर समाज सेवा या लोक सेवा कई क्षेत्रों में की जा सकती है। जैसे अगर व्यक्ति चाहे तो वह गरीब व्यक्ति को क्या कर सकता है, भोजन खिला सकता है। तो यहाँ पर जो ग्रामीण क्षेत्र है, चाहे शहरी क्षेत्र है, उनमें जो भी व्यक्ति हैं उनको भोजन उपलब्ध कराना भी क्या हो जाएगा, एक स्वयं सेवा क्षेत्र हो जाएगा। फिर आवास मुहैया कराना हो जाएगा, उसके साथ ही उनकी एक तरीके से सहायता हो जाएगी। अगर कोई विकलांग व्यक्ति है, राइट, कोई विकलांग व्यक्ति है या दिव्यांग व्यक्ति है, तो उस व्यक्ति के जीवन यापन के लिए या जीविका उपार्जन के लिए उसकी सहायता करना, ये सभी क्षेत्र क्या कहलाएंगे, स्वयं सेवा क्षेत्र कहलाएंगे। या फिर क्या हो जाएगा यहाँ पर, गरीबी निवारण हो जाएगा, राइट, एक तरीके से गरीबी निवारण हो जाएगा। या फिर क्या हो जाएगा, धन एवं वस्तुओं का क्या हो जाएगा, दान हो जाएगा, चैरिटी हो जाएगा। आम आदमी जब भी समाज के हित में कार्य करता है तो वह स्वयं सेवा क्षेत्र में, अगर हम आम आदमी की बात करते हैं तो जब भी हमारे पास में जो भी रिसोर्सेज होते हैं और जब भी हमारे पास में अवसर होते हैं तो हम जो व्यक्ति भूखे होते हैं उनको खाना खिला देते हैं। जो व्यक्तियों के पास में शेल्टर नहीं होता है तो ऋतुओं से बचने के लिए, राइट, वर्षा है या फिर जो हार्श कंडीशन है एनवायरनमेंट की, उनसे लिए हम उनको शेल्टर प्रोवाइड करते हैं, राइट। अगर वो फिजिकली फिट नहीं है तो उनकी हम सहायता कर देते हैं। गरीबी निवारण के लिए कई बार हम उनको वस्तुएं दे देते हैं, धन जो है पैसा दे देते हैं, या एक तरीके से वस्तुओं का क्या कर देते हैं, दान कर देते हैं। तो ये एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें व्यक्ति जो है स्वेच्छा से समाज के लिए या लोगों के हित में जो कुछ भी करना चाहे वो कर सकता है। इसके साथ ही जो सेवा क्षेत्र है उसमें ये सब शामिल नहीं होता है। सेवा क्षेत्र एक बहुत ही क्या है, व्यापक क्षेत्र हो चुका है। तो अगर हम इस टॉपिक का क्रक्स क्रक्स समझे जो हमारे सिलेबस में दिया है कि स्वयं सेवा की जो है वो नवीन प्रवृत्तियां क्या हैं, तो इसको आप यहाँ से भी समझ सकते हैं। भाई परंपरागत रूप से जो एनजीओज हैं या वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो लोगों को भोजन के लिए, आवास के लिए या उनको ये सुविधाएं दे रहे थे। लेकिन वर्तमान समय में समाज सेवा का मतलब ये नहीं हुआ कि दूसरों को हमने खाना खिला दिया, उनको भोजन दे दिया, उनको शेल्टर दे दिया, बल्कि वर्तमान समय में सोशल सर्विस का जो एरिया है वो बहुत ही ब्रॉड हो चुका है। अब व्यक्ति जो है वो अधिकारों की बात करते हैं, राइट। हमारे देश में कुछ एनजीओज या वॉलेंटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि अधिकारों, लोगों के अधिकारों के बारे में जागरूक करते हैं। अगर सरकार के द्वारा या बहुराष्ट्रीय कंपनियों के द्वारा महिलाएं हैं, बच्चे हैं, पुरुष हैं, कोई आदिवासी लोग हैं या कोई माइनॉरिटीज़ हैं, अगर किसी भी नीति से या किसी भी कार्यक्रम से लोगों के अधिकारों का हनन होता है तो वहाँ पर ये वॉलेंटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं या एनजीओज हैं, ये उस कंपनी के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं। तो अधिकारों, राइट, अधिकारों की जागरूकता, ये भी एक क्या हो जाएगा यहाँ पर, स्वसेवा क्षेत्र हो जाएगा, जिसमें कोई भी व्यक्ति, अगर मुझे आपको लगता है कि जैसे जो अगर हम देखें वर्तमान समय में सीएए हो जाएगा या फिर कई अन्य जो एक्ट हो जाएंगे, राइट, अगर वो एक्ट संविधान के अनुरूप नहीं है या किसी एक समुदाय के हित में नहीं है तो मैं चाहूँ या आप चाहें तो हम इसके खिलाफ आवाज़ उठा सकते हैं, राइट, लोगों को जागरूक कर सकते हैं। तो लोगों को जागरूक करना भी वर्तमान समय में क्या हो जाएगी, एक सोशल सर्विस हो जाएगी, राइट। फिर क्या हो जाएगा यहाँ पर, पर्यावरण संरक्षण हो जाएगा, राइट। पर्यावरण को बचाना अब सरकार का काम नहीं है, क्योंकि जिस जिस स्पीड से जलवायु में परिवर्तन हो रहा है या जिस स्पीड से पर्यावरण प्रदूषित हो रहा है, अगर हम और आप जागरूक नहीं हुए या देश के देश के नागरिक जागरूक नहीं हुए तो पर्यावरण प्रदूषण या पर्यावरण को बचाना बहुत ही क्या हो जाएगा, कठिन हो जाएगा। इसीलिए पर्यावरण को बचाने के क्षेत्र में भी कई वॉलेंटरी ऑर्गेनाइजेशन कार्यरत हैं। जहाँ कहीं भी हो लोग वाटर हार्वेस्टिंग की बात करते हैं, राइट, सॉइल पॉल्यूशन ना हो इसलिए कीटनाशक ना प्रयोग करने की सलाह दी जाती है, राइट। और वर्तमान समय में सोशल मीडिया के माध्यम से, मैगजीन्स के माध्यम से, न्यूज़पेपर के माध्यम से, यूट्यूब पर अकाउंट बनाकर जो है लोगों को जागरूक किया जा रहा है ताकि लोग पर्यावरण को बचाने में अपना हित दे सकें। तो ये भी स्वयं सेवा क्षेत्र का क्या हो जाएगा, एक फील्ड हो जाएगा, एक सेक्टर हो जाएगा, राइट। आठवां हो जाएगा वंचित वर्ग हो जाएंगे, राइट, जो सोशली डिप्रेस्ड क्लास है, राइट, उनके बारे में, उनके अधिकारों के बारे में, या वो गरिमा के साथ अपना जीवन जी सकें, इसके लिए भी जो लोग हैं वो वर्तमान समय में प्रयत्नशील हैं। यही कारण है कि जो एलजीबीटी कम्युनिटी है, एलजीबीटी समुदाय को वर्तमान समय में थर्ड जेंडर का जो है दर्जा मिल चुका है। और अगर लोगों की जो है, लोगों की विचारधारा या लोगों का समर्थन अगर इस समुदाय को प्राप्त होगा तो हो सकता है सरकार भविष्य में उनको रिजर्वेशन भी दे सकती है या उनके हित में कोई भी कार्यक्रम भी चला सकती है। तो वंचित वर्गों की बात हो रही है, राइट। और अगर हम देखें तो पर्यावरण वंचित वर्ग और ऊर्जा संरक्षण, राइट, तो कुल मिलाकर ऊर्जा संरक्षण हो जाएगा, शिक्षा हो जाएगा, स्वास्थ्य हो जाएगा, फिर पोषण हो जाएगा, शिक्षा, स्वास्थ्य, पोषण और क्या हो जाएंगे, सुविधाएं हो जाएंगी। तो कुल मिलाकर यहाँ पर जो स्वयं सेवा क्षेत्र है उसकी लिस्ट यहाँ पर नहीं रुकने वाली है। आप जितने भी क्षेत्रों की बात कर सकते हैं या जो भी सोच सकते हैं या वह क्षेत्र जिससे लोगों का भला हो सकता है वह क्या कहलाएगा, स्वयं सेवा क्षेत्र कहलाएगा। तो कुल मिलाकर स्वयं सेवा क्षेत्र से तात्पर्य उस क्षेत्र में है जिसमें व्यक्ति अपनी स्वयं की इच्छा से, निस्वार्थ भाव से समाज कल्याण के लिए, देश कल्याण के लिए या नागरिकों के हित में कार्य करते हैं, अपनी सेवा देते हैं या फिर कोई भी ऐसी गतिविधि संपन्न करते हैं जिससे इन सब का या समाज पर सकारात्मक प्रभाव पड़े, उसको ही क्या कहा जाता है, स्वयं सेवा क्षेत्र कहा जाता है, राइट। और स्वयं सेवा क्षेत्र को अगर हम देखें तो वर्तमान समय में ये एक ऐसे वर्तमान समय में जो है इसमें भी कई परिवर्तन आ रहा है। अब अधिकारों की जागरूकता की बात हो, पर्यावरण बचाने की बात हो, वंचित वर्गों के उत्थान की बात हो या ऊर्जा संरक्षण की चर्चा हो, अच्छे पोषण की चर्चा हो या अच्छी सुविधाओं की चर्चा हो, इन पर भी कई एनजीओज और कई वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस जो कार्यरत हैं। और यही तो क्या है, इनकी नवीन प्रवृत्तियां हैं जिसको हम और अच्छे तरीके से इस लेक्चर में आगे पढ़ेंगे। तो ये एक तरीके से इन दोनों टॉपिक का इंट्रोडक्शन हो गया या एक तरीके से समरी हो गई, राइट। तो स्वयं सेवा के क्षेत्र में ग्रामीण विकास की नवीन प्रवृत्तियां, इनको हमने यहाँ पर समझ लिया और यहाँ पर हमने समझा कि स्वयं सेवा क्षेत्र क्या होता है और स्वयं सेवा क्षेत्र में कैसे नवीन प्रवृत्तियां या कैसे परिवर्तन हो रहा है, राइट।
अब इस टॉपिक को और भी अच्छे से समझने के लिए, और हो सकता है इस टॉपिक से वेरियस टाइप्स के क्वेश्चन पूछे जाएं, तीन नंबर में या पाँच नंबर में जो है इसके सब टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। इसीलिए अब हम ये जो है पूरा का पूरा टॉपिक इसको और भी डिटेल में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं स्वयं सेवा या स्वैच्छिक संगठन क्या होते हैं, वॉलेंटरी ऑर्गेनाइजेशंस क्या होते हैं, राइट। तो जैसा कि मैंने बताया कि स्वयं सेवा संगठन या स्वैच्छिक संगठन या वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन वे ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जिसमें व्यक्ति निस्वार्थ भाव से बगैर किसी लालसा के या बगैर किसी स्वार्थ के समाज के हित में, लोगों के हित में सेवाएं करते हैं, कार्य करते हैं या किसी भी गतिविधि को संपन्न करते हैं, राइट। तो सीधा कह सकते हैं कि ये जो स्वयं सेवा या स्वैच्छिक संगठन होते हैं ये ऐसे समूह हैं जो कि संगठित होते हैं ताकि एक विशेष उद्देश्य को प्राप्त कर सकें। गैर सरकारी होते हैं, अर्थात इसमें सरकारी जो कर्मचारी होते हैं वो नहीं होते हैं, इसमें गैर सरकारी होते हैं, औपचारिक एवं क्या होते हैं, स्वचालित होते हैं। और एक बात और, यहाँ पर ये स्वयं सेवा समूह नहीं है, ये क्या है, संगठन है, अर्थात ये लोगों का एक समूह तो होता है, इसके साथ ही ये औपचारिक भी होता है और स्वचालित भी होता है, और इसके लिए नियम भी होती हैं और नीतियाँ भी बनाई जाती हैं ताकि इन संगठनों का आसानी से संचालन किया जा सके और उससे जो वांछित उद्देश्य है वह भी प्राप्त किया जा सके। और ये जो वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं ये समाज में कल्याणकारी कार्य या विकासात्मक कार्यों को क्या करते हैं, परफॉर्म करते हैं। इसके साथ ही इनका सबसे बड़ा योगदान ये होता है कि इस दुनिया में हर एक व्यक्ति व्यक्तिगत सुख के लिए जो प्राकृतिक संसाधन है उनका दोहन कर रहा है, लेकिन हर एक व्यक्ति की इस समाज के प्रति, इस सोसाइटी की या देश के प्रति भी कुछ उत्तरदायित्व होती हैं एवं जिम्मेदारियां होती हैं। वहीं पर ये वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन जब निस्वार्थ भाव से समाज सेवा करते हैं तो ये युवाओं के लिए या आम जनता के लिए स्वप्रेरणा के लिए या स्वप्रेरणा के रूप में कार्य करते हैं और सकारात्मक बदलाव के लिए भी ये कार्य करते हैं। इसके साथ ही जो जितने भी वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं इनके अपने कुछ आदर्श या मूल्य होते हैं और ये उन आदर्श या उन्हीं मूल्यों पर चलते हुए ही सकारात्मक बदलाव को लाते हैं एवं समुदाय के बीच में जो है रहकर कार्य करते हैं। भारत अर्थात हमारे देश में इन स्वयं सेवा या स्वैच्छिक संगठनों को गैर सरकारी संगठन के रूप में भी हम कह सकते हैं, एनजीओ, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस, या फिर क्या हो जाएंगे, अलाभकारी संगठन या परोपकारी संगठन या परमार्थ संगठन या नगर समाज संगठन इत्यादि भिन्न भिन्न नामों से जाना जाता है। तो चाहे एनजीओ की बात करें, वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, अलाभकारी संगठन, परोपकारी संगठन, ये जो हैं इनके ही क्या है अलग अलग रूप हैं या ये और इनके क्या है अन्य नाम हो सकते हैं। अब ये जो संगठन है, ये चूंकि ये संगठन स्वयं की नीतियों पर एवं सिद्धांतों पर संचालित होते हैं, इसके साथ ही समाज में इनके नियम कानूनों, इनके संचालन में, राइट, इनके वित्तीय प्रबंधन में पारदर्शिता बनी रहे, इसीलिए सरकार भी इनको अप्रत्यक्ष रूप से क्या करती है, नियंत्रित करती है। इसलिए हमारे देश में जो वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको वेरियस एक्ट के तहत एस्टेब्लिश किया जाता है। उदाहरण के तौर पर जो वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860, फिर इंडियन ट्रस्ट एक्ट 1882, फिर पब्लिक ट्रस्ट एक्ट 1900 क्या हो जाएगा, 50 हो जाएगा, फिर कंपनी अधिनियम 8 हो जाएगा, फिर रिलीजियस एंडोमेंट एक्ट क्या हो जाएगा, 1863 हो जाएगा, charitable and religious trust act कितना हो जाएगा, 1920 हो जाएगा, मुसलमान वक्फ एक्ट 1973 हो जाएगा, वक्फ एक्ट क्या हो जाएगा, 1954 हो जाएगा, और पब्लिक वक्फ एक्ट क्या हो जाएगा, 1959 हो जाएगा। इनके अंतर इन वॉलेंटरी ऑर्गेनाइजेशंस का जो है वो गठन किया जाता है, राइट। अब चूंकि ये जो वॉलेंटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं इनका कंसेप्ट क्या होता है, उनका उद्देश्य क्या होता है, इनका महत्व क्या होता है। दरअसल हमने जो ग्रामीण विकास है, जो सामुदायिक विकास कार्यक्रम में एनजीओज की भूमिका, उसमें भी हमने यहाँ पर इनके बारे में विस्तार से चर्चा की थी। तो वहाँ पर जो कुछ भी मैंने पढ़ा दिया है, अगर उससे संबंधित कुछ मटेरियल है वो हम यहाँ पर भी क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसीलिए इस टॉपिक में मैंने जो थोड़े बहुत जो अलग से पॉइंट हैं या जो हमारे और काम आ सकते हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। तो हम यहाँ पर स्वयं सेवा संगठनों या जो एनजीओ हैं उनके क्या उद्देश्य होते हैं उन पर हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। सबसे पहला तो क्या हो जाएगा कि जो वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं वो जीवन की गुणवत्ता में सुधार के लिए जो है वो प्रयत्नशील होते हैं एवं समाज में अपनी भागीदारी देते हैं, राइट, ताकि समाज में जिन लोगों के पास भी भोजन नहीं है, राइट, आवासीय सुविधाएं नहीं है, शिक्षा की सुविधाएं नहीं है, स्वास्थ्य की सुविधाएं नहीं है, वो सभी सुविधाएं इन वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा उपलब्ध कराई जाती हैं ताकि जीवन की गुणवत्ता में जो है सुधार हो सके। दूसरा, हमारे देश में सरकार द्वारा संचालित जितनी भी सेवाएं हैं, चाहे वो आर्थिक क्षेत्र की हो, सामाजिक क्षेत्र की हो, सांस्कृतिक क्षेत्र की हो, राजनीतिक क्षेत्र की हो या पर्यावरणीय क्षेत्रों की हो, राइट, उन सभी सेवाओं या उन सभी नीतियों या उन सभी कार्यक्रमों, राइट, उन सब की कार्यक्रमों की विशेषताओं का वर्णन करना और उनका चर्चा करना या उनकी जागरूकता जन सामान्य तक पहुंचाना। इसके साथ ही स्वास्थ्य क्षेत्र में जो जितने भी महत्वपूर्ण उत्तरदायी कारक हैं, राइट, उनको रेखांकित करना, लोगों के बारे में उनको जानकारी बताना। इसके साथ ही नागरिक एवं जो पर्यावरणीय जागरूकता है इसको विकसित करना, क्योंकि वर्तमान समय में जिस स्पीड से हम पर्यावरणीय संसाधनों का दोहन कर रहे हैं, चाहे वो कोयला हो, चाहे वो वन हो या चाहे हमारा भूमिगत जल हो, हम सिंचाई के रूप में, पेयजल के रूप में, औद्योगिक जो है औद्योगिक उत्पादन के रूप में इनका बहुत ही अंधाधुंध तरीके से प्रयोग कर रहे हैं। जाहिर सी बात है जिनसे न केवल पर्यावरण प्रदूषण होगा बल्कि भविष्य की पीढ़ियों के लिए भी समस्या जाएगी। इसलिए पर्यावरणीय जागरूकता लाना भी जरूरी है। हम किन वस्तुओं का इस्तेमाल करें कि जिससे पर्यावरण का संरक्षण हो, या उन वस्तुओं का इस्तेमाल करें जिस जो पर्यावरण हितैषी हो। साथ ही उन आचरणों का या उन कार्यक्रमों को प्रमोट करें जो कि हमारे देश में हो, राइट। इसके साथ ही नागरिकों की जो सुख सुविधाएं हैं एवं सफाई पर विशेष रूप से ध्यान देना। इसके साथ ही जो नागरिक मानदंड है उनकी बेहतरी के लिए जो हमारे देश में जितने भी नियम कानून हैं या अधिनियम है, राइट, उनके जो है अनुपालन में या उनके क्रियान्वयन में न केवल ये सुविधा देते हैं, राइट, सहायता करते हैं, बल्कि अगर उनमें कुछ भी खामियां होती हैं तो उसको उजागर करते हैं और उसको दूर करने के लिए सुझाव भी देते हैं। वहीं समाज के सभी वर्ग जैसे गरीब हैं, महिलाएं हैं, बालक हैं, राइट, युवा हो जाएंगे या वंचित वर्ग हो जाएंगे, इनके लिए जितनी भी सुधारात्मक योजनाएं हैं, राइट, जो कि उदाहरण के तौर पर क्या हो जाएगा कि मादक पदार्थों से बचाव बचाव हो जाएगा, नशाखोरी से बचाव हो जाएगा, और वर्तमान समय की सोशल मीडिया की लत हो जाएगी, पबजी की लत हो जाएगी, राइट, या रात रात भर जो है वो मोबाइल चलाने की लत हो जाएंगी, जिनसे बच्चों के मानसिक विकास पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है या लोगों की जीवन शैली पर जो बदलाव आ रहा है उनके बारे में लोगों को जागरूक देना, राइट, जागरूकता उत्पन्न करना, उनसे बचाव की जानकारी देना, जागरूकता फैलाना ताकि ये लोग इन समस्याओं से निजात पा सकें, राइट। वैसे ही जो बाल श्रम है, दरअसल रोजगार ना मिलने की वजह से शिक्षा जो स्कूल ड्रॉप आउट से उनकी संख्या भी बढ़ रही है, तो बाल श्रम जैसी जो बुराइयां हैं इनसे भी समाज को आगाह करना। तो ये कुछ वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस के जो थे मैंने यहाँ पर उद्देश्य बताए और कुछ उद्देश्यों की चर्चा हम चर्चा हमने पिछले Lectures में भी की थी। अब हम यहाँ पर जो है ग्रामीण विकास एवं स्वयं सेवा संगठन की चर्चा करते हैं कि कैसे ग्रामीण विकास एवं स्वयं सेवा जो है संगठन आपस में जुड़े हुए हैं। दरअसल हमारा जो टॉपिक है वो है कि recent trends in voluntary sector regarding rural development. इसीलिए हो सकता है ग्रामीण विकास और स्वयं सेवा संगठनों को लेकर कोई भी जो है वो प्रश्न पूछा जा सकता है। इसीलिए हम यहाँ पर ग्रामीण विकास और स्वयं सेवा संगठन में क्या संबंध होता है, ये एक दूसरे को कैसे प्रभावित करते हैं, इसको हम यहाँ पर निम्न बिंदुओं से जो है वो समझते हैं। तो ग्रामीण विकास में स्वयं सेवा जो संगठन है वो बहुत ही लंबे समय से अपनी महत्वपूर्ण भूमिका उठा रहे हैं, राइट। ये जनता के प्रति सेवा, सरोकार एवं घनिष्ठता के जो उत्कृष्ट गुण हैं उनको जनता के समक्ष ला रहे हैं एवं सामाजिक उत्थान के लिए नई-नई नीतियों का क्या है निर्माण कर रहे हैं। वैसे ही ग्रामीण क्षेत्रों का जो विकास है वो उतना सरल नहीं है। दरअसल ग्रामीण क्षेत्रों में जो भी नीतियां बनाई जाती हैं वो नीतियां उनके हित में होंगी या नहीं होंगी, राइट। ग्राउंड लेवल पर जो समस्याएं हैं उनका अध्ययन करना, आंकड़े जुटाना, उनका विश्लेषण करना और उसकी जानकारी जो है वो सरकार तक पहुंचाना ताकि अच्छी नीति बन सके और उन नीतियों का सफलतापूर्वक क्रियान्वयन भी किया जाए किया जा सके। इसके साथ ही ग्रामीण विकास में चाहे शिक्षा की बात हो, स्वास्थ्य की बात हो, महिला सशक्तिकरण की बात हो, पोषण की बात हो, न केवल ये वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस जागरूकता पैदा करते हैं बल्कि कई ऐसी गतिविधियों में भी संलग्न होते हैं जिनके योगदान को इतिहास में भी सराहा गया है, राइट। इसके साथ ही ये समाज के विकास के हर एक क्षेत्र में जो है वो अपना महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं। और यहाँ पर मेन चीज़ ये है कुछ उदाहरण, राइट। हमारी बात जो भी हमने अभी तक की है उसको पुष्ट करने के लिए हम इन ये जो है तथ्यों को रख सकते हैं। और हमारे ग्रामीण क्षेत्र में या हमारे देश में विकास के लिए लगभग लगभग छः लाख जो है छोटे बड़े जो है वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो कार्य कर रहे हैं।
राइट। और यहाँ पर उदाहरण के तौर पर हम बता सकते हैं, जैसे सबसे पहला हो जाएगा खादी, खादी ग्रामोद्योग संघ। जो खादी ग्रामोद्योग संघ है ये रोजगार के क्षेत्रों में कार्यरत है। यह लोगों को प्रशिक्षण देता है, वित्त प्रबंधन की शिक्षा उपलब्ध कराता है, विपणन संबंधी जो सेवाएं हैं उनमें सहयोग देता है ताकि लोगों को रोजगार भी मिल सके या उनका जो स्वरोजगार है उनकी विपणन अच्छे हो सके ताकि उनके आय में भी बढ़ोतरी हो। वहीं जो किसान मजदूर संगठन है, राइट, कई किसान मजदूर संगठन है वह भी किसानों के हित में, ताकि किसानों को समय पर खाद बीज यूरिया प्राप्त हो सके एवं किसानों को सब्सिडी, कृषि उपकरणों पर सब्सिडी मिल सके, उनको अपनी कृषि उत्पादों का बेहतर मूल्य मिल सके। वैसे ही मजदूरों के लिए भी आवाज़ उठा रहे हैं ताकि जो हमारे देश की कंपनियां हैं वहाँ पर मजदूर एक अच्छे वातावरण में, राइट, संतुलित घंटों में कार्य करें और उनको काम के बदले उचित जो है वो वेजेस भी मिले, राइट। इसके साथ ही शिक्षा के क्षेत्र में तो हजारों वॉलेंटरी ऑर्गेनाइजेशन कार्य कर रहे हैं हर एक क्षेत्र में जहां पर शिक्षा के बिल्कुल भी संसाधन नहीं है, चाहे वो पहाड़ी क्षेत्र हो, दुर्गम क्षेत्र हो या जहां पर स्कूलों की व्यवस्था नहीं है, उन क्षेत्रों में वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन शिक्षकों को नियुक्त करते हैं ताकि हर स्थिति में जो है बच्चों को शिक्षा दी जा सके। वहीं जो सुलभ इंटरनेशनल है वह देश में शौचालय का निर्माण कर रहा है ताकि हमारे देश में स्वच्छता में और भी अधिक सुधार हो सके। और वहीं कई जो संस्थाएं हैं वो ग्रामीण क्षेत्रों में जल संग्रहण के क्षेत्र में कार्य कर रही हैं, राइट, ताकि ग्रामीणों में वाटर हार्वेस्टिंग के माध्यम से जो है गांव के लोगों के लिए जल उपलब्ध हो सके, दैनिक आवश्यकताएं पूरी हो सके, इसके लिए जल संग्रहण के क्षेत्र में कार्य कर रही हैं, राइट। वहीं वाइफ संस्था हो जाएगा जिसको भी हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था, ये भी लोगों को रोजगार की दृष्टि से जो है प्रशिक्षण दे रही है, राइट, प्रशिक्षण दे रही है, लोगों को रोजगार के बारे में जानकारी देती है ताकि लोग आत्मनिर्भर बन सके। वहीं जो नागरिक संस्थान विद्या भवन सोसाइटी है, इसने पंचायती राज के क्षेत्र में जनप्रतिनिधियों को आवासीय प्रशिक्षण दिया है ताकि जो जनप्रतिनिधि हैं वह भी सशक्त तरीके से और भी अपनी बेहतर सेवाएं दे सकें, राइट। तो ये हमने यहाँ पर जो है ग्रामीण विकास एवं स्वयंसेवी संगठनों के बारे में हमने यहाँ पर चर्चा की। अब हम समझते हैं कि ग्रामीण विकास में जो स्वयंसेवी संगठन है उनका क्या योगदान रहा है, इसको भी हम कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं से जो है वो समझते हैं। सबसे पहला तो क्या हो जाएगा, जानकारी उपलब्ध कराना हो जाएगा। वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस या जो एन जी ओज हैं वो ग्रास रूट लेवल पर कार्य करते हैं, जो भी कठिनाइयाँ होती हैं, समस्याएँ होती हैं, उनकी जानकारी को एकत्रित करते हैं, उसका विश्लेषण करते हैं और उस जानकारी को या उस जानकारी को आगे सरकार को भी संप्रेषित करते हैं, ताकि उनके लिए विकास कार्यक्रम है या सरकार की नीतियाँ हैं या संसाधनों की उपलब्धता है, ये जो सबकी जानकारी उपलब्ध हो सके और बेहतर जो नीतियाँ हैं या बेहतर कार्यक्रम संचालित हो सके। दूसरा हो जाएगा गांव से जिला स्तर की योजना बनाना। ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्र का सर्वांगीण विकास केवल और केवल गांव के विकास से नहीं हो सकता है। जब तक गांव को दूसरे या आसपास के शहरों से, दूसरे गांवों से बेहतर सड़कों के माध्यम से, संचार सेवाओं के माध्यम से, आर्थिक क्रियाओं के माध्यम से नहीं जोड़ा जाएगा, तब तक संपूर्ण क्षेत्र का विकास नहीं होगा। इसीलिए ऐसी विकास योजनाएं भी, ऐसी विकास योजनाएं बनाने में ये वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस योगदान देते हैं, जिससे न केवल गांव का विकास हो बल्कि गांव से लेकर जिला तक जो है सभी क्षेत्रों का सर्वांगीण विकास हो सके। फिर क्या हो जाएगा, योजनाओं का क्रियान्वयन हो जाएगा, राइट। अब यहाँ पर जितने भी सरकारी कार्यक्रम होते हैं या जो भी सरकारी नीतियाँ होती हैं या सरकारी विकास कार्यक्रम होते हैं, दरअसल सरकार ठेकेदारी के माध्यम से उनको संपन्न कराती है और ठेकेदार कई बार अनुचित तरीके से या फिर जितना भी जो है धन, जितनी वित्तीय सहायता सरकार दे रही है उतना पूरा पैसा खर्च ना करके भ्रष्टाचारी के माध्यम से जो है उस पैसे का गबन कर देते हैं, राइट। और अधिकांश जो पैसा है वो तामझाम में या उल्टे सीधे जो है उसमें खर्च हो जाता है। इसी वजह से यहाँ पर जो एन जी ओज होते हैं वो उन विकास कार्यक्रम में जो भी खामियां हैं उनको उजागर करते हैं, सीनियर अधिकारी को रिपोर्ट करते हैं, ताकि जो भी उस योजना में लूप होल्स हैं, जो भी वीकनेसेस हैं वो दूर कहा जा सके और जो भी विकास कार्यक्रम है या योजना है वो बहुत ही अच्छे से क्या हो सके, संचालित हो सके। वहीं जो भी विकास कार्यक्रम है, योजनाएं हैं, शिक्षा है, स्वास्थ्य नीतियां हैं, राइट, उनका समय समय पर क्रियान्वयन का अध्ययन करते हैं, वो कितनी सफल हुई हैं उनका विश्लेषण करते हैं और उसका मूल्यांकन भी करते हैं, राइट। और अगर कोई भी खामियां होती हैं तो उनको एक सिफारिश के तौर पर भी लोगों के समक्ष लेकर आते हैं। फिर यहाँ पर प्रशिक्षण हो जाएगा। ग्रामीण क्षेत्रों में अधिकांश जो व्यक्ति होते हैं वो निरक्षर होते हैं, उनके पास में अनुभव नहीं होता है या अपने जीविका उपार्जन के लिए उतना कार्य करने की शैली भी नहीं होती है। इस दशा में ये जो एन जी ओज हैं ये उनको प्रशिक्षण देकर स्वावलंबी बनाते हैं, राइट, ताकि वो अपने जीविका उपार्जन के लिए, अपने जीविका उपार्जन के लिए कोई रोजगार भी ढूंढ सकें या स्वरोजगार में संलग्न हो सके। इसके साथ ही अगली हो जाएगी तकनीकी विशेषता हो जाएगी। ये जो एनजीओज होते हैं, इन एनजीओज के पास में कम खर्चीला जो तकनीकी ज्ञान होता है, राइट, ये उनको उपलब्ध करा सकते हैं। तो इस तरीके से अगर हम देखें यहाँ पर, तो जो वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन है वो ग्रामीण क्षेत्रों के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, राइट। और ग्रामीण क्षेत्रों की जो भी समस्याएं हैं, जो भी कठिनाइयां हैं, उनका अध्ययन करते हैं, राइट, विश्लेषण करते हैं, सरकार को एक बेहतर नीति तैयार करने में भी मदद करते हैं। इसके साथ ही जब वो नीतियां इम्प्लीमेंट होती हैं तो इम्प्लीमेंटेशन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। और कई बार तो जो गवर्नमेंट्स हैं वह इनवॉलेंटरी ऑर्गेनाइजेशन के माध्यम से ही शिक्षा है, स्वास्थ्य है या स्वच्छता है या फिर अन्य जो योजनाएं हैं, सरकार भी इन एनजीओज के माध्यम से ही क्या करवाती है, उन योजनाओं का क्रियान्वयन करवाती है। इसके साथ ही ये ग्रामीण विचारधारा को भी बदलने में, राइट, एवं ग्रामीण लोगों को शिक्षण प्रशिक्षण देने में भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, राइट। तो अब हम जो है अगले लेक्चर में इस टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।